कि आपके मोबाइल में भी कुछ भी शो नहीं हो रहा, सब कुछ चला गया, यहाँ पे कोई भी ऐप शो नहीं हो रहे हैं, यहाँ तक कि आपके मोबाइल की फोटो वीडियो भी यहाँ पे नहीं आ रही है, आपके कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे शो नहीं कर रहे हैं। घबराओ मत दोस्तों, आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं हुआ है, आपसे गलती से ड्यूअल स्पेस सेटिंग अनेबल हो गई है, जिसे सेकंड स्पेस के नाम से भी जाना जाता है, जिसकी वजह से आप क्लोन फोन में आ चुके हो, जहां पर आपका कोई भी डाटा शो नहीं करता है। तो इस सिचुएशन में हमें इस सेटिंग से बाहर निकलना होगा, तो हमारे मोबाइल का सारा डाटा शो होने लग जाएगा। तो इससे बाहर निकलने के लिए मैं आपको यहाँ पे तीन मेथड बताऊंगा। अगर एक बताया तो हो सकता है किसी मोबाइल में वर्क करे, किसी मोबाइल में वर्क ना करे, इसीलिए तीन मेथड बताऊंगा। वीडियो पूरी देखना, कभी एक मेथड देख के भाग जाओ, वीडियो पूरी देखना वरना घूमते हुए आओगे। ओके, तो जब भी आपके केस में ये प्रॉब्लम आए तो आपको स्क्रीन पे स्विच का आइकन फाइंड करना है। ये ऑप्शन किसी फोल्डर के अंदर भी छिपा हुआ हो सकता है, तो आपको फोल्डर ओपन करके भी देख लेना है, ठीक है। तो हमें ये ऑप्शन सामने की तरफ ही दिख रहा है, तो बस जब आपको ये ऑप्शन दिखाई दे तो आपको वहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा, अरे आपकी लॉक स्क्रीन का पासवर्ड। साथ ही अगर आपने लॉक स्क्रीन पे फिंगरप्रिंट लॉक लगाया हुआ है तो आप फिंगरप्रिंट भी यहाँ पे दे सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे एंटर पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और जो भी आपकी लॉक स्क्रीन का पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आप अपने मेन डिवाइस में स्विच होने लग जाएंगे। तो लो जी, देख सकते हैं हमारे मोबाइल का सारा डाटा यहाँ पे आ चुका है, सभी ऐप यहाँ पे आ चुकी है, सभी फोटो यहाँ पे आ चुकी है, मीन्स कंप्लीट डाटा हमें यहाँ पे शो होने लग चुके हैं। लेकिन अगर आपके केस में स्विच का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, आपको मोबाइल सेटिंग में आ जाना है। अभी आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। अगर आपके मोबाइल में एडिशनल सेटिंग नहीं है तो आपके मोबाइल में सिस्टम सेटिंग होगी, तो आपको उसे ओपन कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे की साइड सेकंड स्पेस की सेटिंग मिल जाएगी, आपको इस सेटिंग में आना है, यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कीजिए तो आपको यहाँ पे स्विचिंग बिटवीन स्पेस ये सेटिंग शो हो जाएगी, तो बस आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने से वही इंटरफेस आएगा, आप यहाँ पे लॉक स्क्रीन का पासवर्ड दे सकती हैं या फिर आप यहाँ पे अपना फिंगरप्रिंट वेरीफाई कर लीजिएगा, तो आप अपने मेन डिवाइस में स्विच हो जाएंगे, जहाँ पर आपका सभी डाटा शो होने लग जाएगा, ठीक है।
लेकिन अगर आपके मोबाइल में ना तो यहाँ स्विच का आइकन आ रहा है और ना ही सेकंड स्पेस की सेटिंग शो कर रही है, तो इस केस में हम यूज़ करेंगे थर्ड मेथड का, जो कि बहुत ही ईजी है। ये मेथड हर एक मोबाइल में वर्क कर जाएगा क्योंकि ये कोई सेटिंग ही नहीं है। सिंपल है, आपको अपने मोबाइल को रिबूट कर लेना है। इसके लिए पावर बटन को लॉन्ग प्रेस कीजिए, यहाँ पर आपको रिबूट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको अपने मोबाइल को रिबूट कर लेना है, ठीक है। तो अब आपका जब मोबाइल ऑन होगा तो आप देखेंगे आपके मोबाइल का सारा डाटा शो होने लग जाएगा। तो लो जी, यहाँ पे मोबाइल ऑन हो चुका है। अब हम यहाँ पे अपने मोबाइल का पासवर्ड डाल के ओपन कर लेते हैं। तो लो जी, देख सकती है हमारे मोबाइल का सारा डाटा यहाँ पे आ चुका है। तो इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं।